तो हेलो फ्रेंज मैं हूं किरयन और टेक्निकल के यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है तो जैसे कि देख सकते हैं मैंने आज एक किसी सप्राइब बनाया ही है वो भी सीफ और सीफ भी सूपे में विदाउट टांसफर्मर के तो इससे आप बैटरी चास कर सकते हैं आइन 4 007 डायोट ले लेगे और डायोट की दोनों ब्लैक वाली जो हिस्से है लाइन उन दोनों को आपस में जोड देनी है तो ऐसे मैंने दोनों ब्लैक लाइन को जोड दी और दूसरे डायोट हम ले लेगे तो दूसरी डायोट की जो सिल्वर वाली दो लाइन है उन दोन तो मैंने ऐसे ही दोनों डाइट को जोड़ दी और उसके बाद इन दोनों को जोड़ने के लिए आपको उल्टा सीधा कैसे भी जोड़ सकते हैं सेम काम करेगा कुछ भी नहीं होगा तो मैं इसको जोड़ दे रहा हूं और फ्रेस प्लीज वीडियो को लाइक की दियो चैनल के फिल को सस्काइब कीजिए फ्रेंस और कमेंट में हमें बता है यह वीडियो को कैसे लग रही है सिल्बर लाइन वाली जीदर है वह प्लस है और ज्यदर ब्लैक है वह माइनस है और उपर नीचे एसी का लाइन जाएगा दोशोपचीज जे चार्सों बोल्ट का एक लेनी है और इस रेजिस्टेर वो कैपासिटर की दोनों लेग सपे करैक्ट कर दे को मैं इन DONयों को को सोल्डिंग कर दे रहा है यह पीच डायोड की जहांपग प्लस और माइनस मिला है उस साइट को आपको क्यापीशी्टर में जोड देरी है तो ऐसे मैंने सोल्डिङ कर दिया क्यापासिटर की ये बाली लेक हमारी इनपूट रहेगी और ये दुना हमारी आउटुट रहेगी तो क्यापासिटर के इस साइट और यहां पर एक वैर कनेक्ट करनी है जो डायर्ट दूसरों वीजबोर एसी में जाएगा 25 वोल हजार युजब के नियनी है और कापासिटर की ब्लाक बली जो राइन देख रहे हैं ए माइनस और दूसरी तरफ यह ना प्लस तो बीज डेपिशद्ट इस तरह फाइनस है और इस तरह प्लस पुट्ट्फेयद्ट बल्स और च विजद्ट लिए मखी में प्लस पर चभ को जोड दे रहा है उसके बाद इसको अच्छे तरिक सी सोल्डिक कर देखे तो मैंने अच्छे तरिक इसे फ्लस और माइस देख लिए अब स्कुल्ड बाक श्ल्डिक कर देखे में है तो अब यहांपर होगा प्लस मानिक आई फोल्ट की एक आईसी लेनी है आईसी की पहले वाली लेक इन्पूट है दूसरी वाली लेक माइनस है और तीसरी वाली लेक आउटपूट है तो आईसी की पहले वाली लेक हम क्यापसिटर की प्लस में जोड़ देगे और आईसी की बीच वाली लेक को हम क्यापसिटर की म माइनस में जोड़ देगे और आउटपूट की वैर हम अलग से निकाल लेगे आउटपूट के लिए तो जल्दी से इसको सोल्डिंग कर देते हैं आइसी की पहले बारी लेक को हमने क्यापसिटर के प्लस में कनेट कर दिया और आइसी की माइनस में लेक को हमने क्यापसिटर के माइनस में कनेट कर दिया तो सभी को मैंने सोडी कर दिया इसके बाद आइसी की थर्ड बारी लेक से हम आप फूट की एक वैन निकाल लेके प्लस कर दे रहा हूं पावर देने के लिए तो आइसी के थर्ड लेक्स में मैंने एक रिड्वार्ट कर दी है आउट्पूट के लिए और क्यापसिटर की माइनस बाले लेक्ट में मैं ब्लैक वैक्ट कर दे रहा हूं आउट्पूट नेने को हुए इसमें पावर देने के लिए रेड़ वैंको क्यापसिटर की फ्लिक साइब में फैनेक कर दे रहा हूं और ब्लैक बाली वैर को बिज रिटी फार में हम पनेक कर देने हैं अब पूरी तरह से कंप्लीट बन शुकी है तो अब इसके टेस्टिंग कर लेका है तो और यह ग्याजित मैं वीडियो में बनाकर दिखा दी है तो डिस्क्रीशन में मैं इसका लिए देंदोगा प्लीज आप उस वीडियो को जिबिए बहुत अच्छी वीडियो हो और अब आपने चैनल को सब्सक्राइब में किया और वीडियो को लाइक में थिया तो जबी से फ्लिप स्क्रीशन दीजिए और कमेंट में बताई कि ए वीडियो आपको कैसी लगी प्लग मैंने बोर्ड में डाल दिया है और स्विच यासे मैंने वांट कर देखिए फेस इसमें फोर सब्सक्राइब में में 4.9 कॉइंट और देखा रही है मतलक इस अपने बिल्कुल काम कर रही है और इस से अप मोटर चला सकते हैं बैटरी चार्ज कर सकते हैं और लेकिन इसका यूज गरब आप इसको बिल्कूल नहीं काच की जिए गा थिए इसमें टास्ष फर्म नहीं ल अब अभी का जो बोल्टेज है वो मैं चेक करका लुखा दे रहा हूं तो लिए 2.63 वोट फिल्डा इसमें है तो अब इसको चार्ज करके देखे हैं कि यह चार्ज होता ही नहीं तो आउपूट को मैं बैटरी से चन्प कर दे रहा हूं और इसका प्लस और माइनस बहुत साब दानी से देख कर लगाने है कि प्लस और माइनस गलुपना लग जाए पूर्ड में मैं ये प्लग को डाल दी है तो अब सुच को अन करकर देखे हैं तो अब इसे पूछ टे ऐसे तो पंद्रा मिनिट हो चुके इसको चार्ज होते हैं तो अब देखते हैं कि बैटरी की पावर कितनी है तो मल्टीमेटर हमने ले लिए तो अब इसको चेक करते हैं देखिए फ्रिंस बैटरी चार्ज विल्कुल हुई है 3.98 वोल्ट इसमें हैं तो हमने जो बनाए हो गडि रहा तो बैटरी को चार्ज किया है तो अब इसा से हम मुट्र हम देख लेते हैं तो अपर स्वेस मैंने इसको स्टेविस में शीद कर दिया है तो सेंस आज की ए वीडियो ऊंचिए तर कि तुम में पहले हैं चैनल को सब्सक्री豆 तबेस्षुलिए और प्लिस्स्याइ